गुड इवनिंग आज मैं एक नया ओएस दिखाने वाली हूँ जो जिसका नाम है क्यूटफिश ओएस। ये लिनक्स डेस्कटॉप ऑपरेटिंग सिस्टम है और ओपन सोर्स है, बेस्ड ऑन डेबियन है। ये modern design and global menu ऊपर है और क्यूटफिश ओएस जो है UI and runs regular Linux apps. और ये थोड़े डिटेल्स में गए तो रैम मिनिमम 512 एमबी चाहिए और रिकमेंडेड टू जी बी और हार्ड ड्राइव स्पेस जो है minimum ten G B recommended fifteen G B और प्रोसेसर जो है minimum one G H Z Pentium. और ये जो है नवंबर रिलीज़ में ट्वेंटी टू में जो सक्सेसफुल रिलीज़ हुआ। और ओके, अभी हम लोग ये ओपन करेंगे गूगल क्रोम और क्यूटफिश ओएस को डाउनलोड करके उसका फीचर्स एंड ऑल देखेंगे। तो अभी क्यूटफिश ओएस टाइप करी मैं और एंटर, और यहाँ पर देख सकते क्यूटफिश ओएस रीबॉर्न। तो यहाँ पर एच टी टी पी एस है, hyper text transfer protocol secure, elegant, beautiful and easy to use. Okay, यहाँ पर स्क्रीन अपीयर हुआ क्यूटफिश ओएस का और डाउनलोड का ऑप्शन में जाएंगे और डाउनलोड कर लेंगे। लेटेस्ट वर्जन करूँगी मैं। यहाँ पर डेबियन ट्वेल्व है, क्यूटफिश डेबियन इलेवन है और ट्वेंटी वन पॉइंट टेन है। तो मैं अभी ये लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड कर रही। नेक्स्ट रुफुस को डाउनलोड करना होगा। रुफुस बूटेबल पेन ड्राइव के लिए रुफुस डाउनलोड करना होगा। R U F U S type करी और एंटर करी और यहाँ पर हम लोग स्क्रीन देख सकते, स्क्रीनशॉट जो लिया हुआ है। तो स्क्रॉल करेंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे और रुफुस 4.3 E X C standard Windows x sixty four है, वन पॉइंट फोर एम बी का और पोर्टेबल है और विंडोज़ एक्स एटी सिक्स है, ए आर एम सिक्सटी फोर है। तो मैं पहले वर्ष विंडोज़ एक्स सिक्सटी फोर को डाउनलोड कर रही स्टैंडर्ड वर्जन। तो डाउनलोड इन प्रोग्रेस आ गया। यहाँ पर मेरा डाउनलोड कंप्लीट हो गया। अभी कंप्लीट होने के बाद मैं sixteen G B pen drive insert करूँगी रुफुस ओपन करके। इंसर्ट करके यहाँ पर जो स्टार्ट बटन है वो स्टार्ट पे क्लिक करेंगे और आफ्टर कंप्लीट रेडी हो गया मेरा। कंप्लीट होने के बाद रीस्टार्ट करी मैं, क्यूटफिश ओएस स्टार्ट हो गया मेरा इंस्टॉलेशन। और यहाँ पर इंस्टॉल क्यूटफिश ओएस 22 है और यहाँ पर फीचर्स एंड सेटिंग्स देख सकते हैं आप लोग।
यहाँ पर फीचर्स में देखिए लॉन्चर है और फाइल मैनेजर, टर्मिनल है, सेटिंग है। तो सेटिंग्स ओपन करें मैं, VLAN, ethernet, Bluetooth, proxy, appearance, display and language, battery power, बहुत सारे फीचर्स आ गए और शट डाउन एंड यहाँ पर देखेंगे इंस्टॉल क्यूटफिश ओएस को ओपन करके देखेंगे। क्यूटफिश ओएस का जो स्क्रीन है बहुत अच्छा दिख रहा और यहाँ पर additional drive, Discord, terminal, Thunderbird mail, video player, W P S nineteen, W P S P D F, बहुत सारे डब्ल्यू पी एस प्रेजेंटेशन है और बहुत सारे एडवांस फीचर्स है इसमें। तो यहाँ पर देख लीजिए privacy, V L C media player है। लॉन्चर में देखिए यहाँ बहुत सारे फीचर्स हैं और calculator, file manager, proxy, Firefox, gparted and install cute fishes, okay. और यहाँ पर wifi, dark mode, do not disturb, screenshot है, new document, new folder, each and every feature अच्छे हैं। तो मैं डाउनलोड करी, अभी मैं ये यूज़ करूँगी। एडवांस फीचर्स क्या है मैं एक बार देख लूँगी और मुझे तो फ़िलहाल ये बहुत अच्छा लगा। तो होप अगर आप लोगों को ये अच्छा लगा तो एक एक Download कर लीजिए और एक एक फ़ीचर्स देख लीजिए और अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो यूज़ कर लीजिए। मैं अभी फ़िलहाल शट डाउन को क्लिक कर रही। तो होप अगर वीडियो अच्छा लगा तो please subscribe my channel. Thank you.